हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे जमीन की बंटवारा यानी उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 की धारा 116, 117 की प्रक्रिया और जानेंगे बंटवारा की मुकदमा में क्या प्रक्रिया होती है और क्या कार्रवाई की जाती है। न्यायालय वादी प्रतिवादी का उसके प्रति क्या कर्तव्य होता है, क्या भूमिका होती है। सबसे पहले जो वादी होता है वो हमेशा पीड़ित पक्ष होता है, परेशान होता है। जो परेशान पक्ष होता है वही मुकदमा दायर करता है, वही वाद लाता है। क्योंकि यह बंटवारा का वाद है, इसलिए ये उप जिला अधिकारी न्यायालय में दायर, जिसमें मुकदमे में वादी अपना नाम, अपने पिता का नाम, पता और प्रतिवादी का नाम, उनके पिता का नाम और पता अंकित करेगा। उसके बाद जिस भूमि का विभाजन करना है उस भूमि का विभाजन और अपना अंश व प्रतिवादी का क्या अंश बनता है उसका भी उल्लेख करेगा। और जितने भी अंशधारी हैं यानी कि प्रतिवादी हैं, सभी को पक्षकार बनाते हुए साथ में ग्राम सभा को पक्षकार बनाएगा। यदि एक ग्राम सभा की भूमि है तो एक ग्राम सभा को यदि कई ग्राम सभा की भूमि है तो सभी ग्राम सभाओं को पक्षकार बनाते हुए वाद को न्यायालय में दाखिल करेगा। न्यायालय द्वारा यदि वाद स्वीकार कर लिया जाता है तो सभी प्रतिवादी गण को सम्मन या नोटिस करने को आदेश करेगा। प्रतिवादी को नोटिस प्राप्त हो गए हैं, इस बात से न्यायालय संतुष्ट हो जाती है, तब इसके आगे की प्रक्रिया होती है। यदि प्रतिवादी आता है तो उसको सुना जाएगा, यदि नहीं आता है तो उस भूमि का बंटवारा कर दिया जाएगा। यदि प्रतिवादी उपस्थित होता है तो प्रतिवादी जवाबदावा प्रस्तुत करेगा, जिसे प्रतिवाद पत्र व डब्ल्यूडी यानी कि रिटन स्टेटमेंट भी कहा जाता है। प्रतिवाद पत्र या जवाब दावा में प्रतिवादी यह बताएगा कि वादी ने कहाँ गलत कहा है, कहाँ सही कहा है। प्रतिवाद पत्र दाखिल हो जाने के बाद न्यायालय वादी से पूछेगा कि जो जवाब दावा आया है उसमें कुछ कहना है। वादी जाबुल जवाब दाखिल कर सकता है। इसके बाद इसके बाद न्यायालय यह देखेगा वाद चलने योग्य है तो वादी को साक्ष्य देने का अवसर दिया जाएगा। वादी अगर साक्ष्य देती है तो प्रतिवादी को भी साक्ष्य देने का अवसर दिया जाएगा। अब वादी के साक्ष्य, प्रतिवादी के साक्ष्य, वाद और प्रतिवाद को देखते हुए न्यायालय जब संतुष्ट हो जाएगा, वादी और प्रतिवादी के अंश क्लियर हो जाएंगे, उसके बाद न्यायालय पीडी यानी कि प्रारंभिक डिग्री जो वादी द्वारा वाद दाखिल किया गया है, जो अंश निर्धारित किया गया है, वादी और प्रतिवादी गणों का दोनों पक्ष सहमत हैं तो न्यायालय उसी के आधार पर पीडी जारी कर देगा। इसके बाद पीडी जारी हो जाने के बाद वादी और प्रतिवादी उस पीडी का अवलोकन करेंगे, कहीं कोई कम या ज़्यादा तो नहीं है। यदि वादी को और प्रतिवादी पीडी से सहमत हो जाते हैं तो न्यायालय क्षेत्रीय लेखपाल को पीडी प्रेषित कर देगा। लेखपाल एक माह के अंदर प्रत्येक वादी और प्रतिवादी के अंशों को रंगों में नक्शे में रंग कर विभाजन कर देगा और उसे न्यायालय में प्रस्तुत कर देगा, जिसके आधार पर वादी और प्रतिवादी की भूमि का बंटवारा किया जा सके।